तो स्वागत है आप सभी का Gyapan Academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। फाइनली आज के इस वीडियो में हम लोग Urdu Grammar का एक ऐसा टॉपिक पढ़ने वाले हैं जिससे हर एग्ज़ाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। मतलब अगर आप टेंथ में हो, ट्वेल्थ में हो तो बोर्ड एग्ज़ाम में तो इससे ज़्यादातर नहीं, दो तीन क्वेश्चन पूछे जाते हैं। लेकिन अगर आप ग्रेजुएशन में हैं या फिर कोई भी एंट्रेंस या फिर कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, then वहाँ पर इस टॉपिक से ज़्यादातर क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो ये ऑल स्टूडेंट के लिए, मतलब आप जिस भी क्लास में हो, जिस भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हो, आप लोगों के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये टॉपिक। इसीलिए अंत तक बिना स्किप किए वीडियो को देखिएगा और हर एक पॉइंट को ध्यान से समझिएगा। चलिए फटाफट स्टार्ट करते हैं। टॉपिक का नाम है mufrad aur murakkab. हालांकि मैं सिर्फ यहाँ पर murakkab लिखी हूँ क्योंकि ज़्यादातर आप लोगों को murakkab के बारे में पढ़ना है। देखिए, आप लोग जानते हैं, हिंदी से मैं स्टार्ट कर रही हूँ, मतलब हिंदी एग्जाम्पल लेकर, ठीक है, और धीरे से मैं उर्दू में चली जाऊंगी। जिस तरह हिंदी में अक्षर से मिलकर शब्द बनते हैं, क ख ग घ, ये सारा अक्षर है, अक्षर से मिलकर शब्द बनते हैं, बिल्कुल उसी तरह उर्दू लैंग्वेज में होता है। उर्दू लैंग्वेज में हर्फ से मिलकर लफ्ज़ बनते हैं, ठीक है, ये तो आप लोग जानते हैं। हर्फ से, हर्फ से मिलकर क्या बनता है, लफ्ज़ उर्दू में। मतलब कि अक्षर को उर्दू में कहा जाता है हर्फ, शब्द को उर्दू में कहा जाता है लफ्ज़। ये तो आप लोग जानते हैं, मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है। अब यहाँ पर आज के इस वीडियो में जो आप लोगों को पढ़ना है वो lafz ki qisme पढ़ना है, यानी कि types of word in urdu, ठीक है, यानी कि उर्दू में लफ्ज़ के कितने टाइप हैं ये आप लोगों को पढ़ना है। तो चलिए बता देती हूँ। उर्दू में लफ्ज़ यानी कि वर्ड जो होता है ना, उसके दो टाइप हैं। कितने टाइप? दो टाइप, यानी कि दो किस्में होती हैं उर्दू में लफ्ज़ की, दो किस्में। देखिए बाहर से थोड़ी सी आवाज़ आ रही है, आप लोग ज़रा इग्नोर कीजिएगा, नॉइजिंग थोड़ा सा आ रहा है, तो यहाँ पर आप लोग फोकस कीजिए। lafz की दो किस्में यानी कि दो टाइप। पहला टाइप का नाम है mufrad, lafz e mufrad, और दूसरा है murakkab, ठीक है। चलिए यहाँ पर मैं लफ्ज़ भी लिख दे रही हूँ ताकि पता चले कि हाँ लफ्ज़ की ही दो किस्में हैं। लफ्ज़ की दो किस्में, पहला है lafz e mufrad और दूसरा है lafz e murakkab, ठीक है। यहाँ पर समझा देती हूँ mufrad, क्योंकि ये समझना आसान है, murakkab को हम लोग डीपली समझेंगे। lafz e mufrad कहते हैं एक अकेला लफ्ज़ जिसका कुछ ना कुछ मानी हो, उसी को तो कहते हैं lafz e mufrad. क्या कहते हैं? mufrad कहते हैं। जैसे कि मैं घड़ी बोल दी, तो घड़ी का कोई ना कोई, घड़ी नाम सुनकर आप लोगों को लग रहा है ना कि हाँ इसका कोई ना कोई मतलब है, मतलब ये कोई ऐसा वस्तु है, ऐसा चीज़ है जिसके ज़रिए हम लोग समय का पता लगाते हैं, ठीक है। तो घड़ी का कोई ना कोई मानी है। उसी तरह मैं मार्कर बोल दी, मैं कैमरा बोल दी, मैं स्टूडियो बोल दी, या फिर किताब, कलम, पेड़ पौधे, ये जितने भी अल्फाज है, जितने भी लफ्ज़ है, इनका कोई ना कोई मानी है, मतलब है, अर्थ है। इसीलिए एक अकेला बामानी अल्फाज, यानी कि एक अकेला अल्फाज, एक अकेला लफ्ज़ जिसका कोई ना कोई मानी हो, कोई ना कोई अर्थ हो, उसको कहते हैं mufrad. तो lafz e mufrad आई होप आप लोग को समझ में आ गया होगा। कलम हो जाएगा mufrad, ठीक है, किताब हो जाएगा mufrad, ठीक है, क्योंकि एक अकेला लफ्ज़ है। कलम एक अकेला लफ्ज़ है जिसका कोई ना कोई मानी है, अर्थ है। किताब भी एक अकेला लफ्ज़ है जिसका कोई ना कोई मानी है। पेड़ पौधे, ये सब जितने भी है ना लफ्ज़ जो जो अकेले हो और उनका कोई ना कोई मानी हो, उसको आप लोग क्या कहेंगे? ध्यान में आप अपने माइंड में ये बात बिठा लीजिए, उसको कहेंगे mufrad. आई होप आप लोग को समझ में आ गया। एक अकेला बामानी अल्फाज क्या कहलाता है? mufrad कहलाता है। आई होप आप लोगों को समझ में आ गया होगा। अब हम लोग समझते हैं किसके बारे में, murakkab के बारे में, कि आखिर murakkab किसे कहते हैं। मैं बोर्ड को मिटाती हूँ और आप लोग को मैं स्क्रीनशॉट लेने का भी मौका दूंगी, बस आप लोग टेंशन फ्री रहें। इसको मैं मिटा देती हूँ और अब हम लोग डीपली समझते हैं murakkab के बारे में, क्योंकि murakkab से ही क्वेश्चन पूछे जाते हैं आप लोग के एग्जाम में, और mufrad के बारे में तो पढ़ना नहीं है। तो mufrad आप लोग समझ गए, एक अकेला लफ्ज़ हो जिसका कोई ना कोई मानी हो उसको कहते हैं mufrad. कोई भी इस दुनिया का कोई भी सामान जिसका कोई ना कोई नाम हो, कोई भी चीज़, अभी मैं बोल रही हूँ, ठीक है, बोलना, हंसना, खेलना, दौड़ना, ये बोतल हो गया, ग्लास हो गया, या फिर आप बोल सकते हैं आप अपने आसपास जितनी भी वस्तुएं देख रहे हैं उसका कोई ना कोई नाम है। तो अकेले लफ्ज़, अकेला नाम जिसका कोई ना कोई अर्थ हो, उसको क्या कहेंगे? mufrad कहेंगे। मैं एक ही बात को बार बार इसलिए रिपीट कर रही हूँ ताकि आप लोग को ये बात दिमाग में एकदम फिट हो जाए, ठीक है। अब हम लोग समझते हैं murakkab. Murakkab किसे कहते हैं? Murakkab कहते हैं, देखिए मैं डिफिनेशन लिख दी हूँ, दो या दो से ज़्यादा बामानी अल्फाज के मजमुए को murakkab या फिर कलाम कहते हैं। Murakkab बोलिए फिर कलाम बोलिए, बात एक ही है, ठीक है। यानी कि दो लफ्ज़ हो या फिर दो से ज़्यादा लफ्ज़ हो, दो या फिर दो से ज़्यादा लफ्ज़ के मजमुए को यानी कि ग्रुप को, जिसका कोई ना कोई मानी हो, जिसका कोई ना कोई अर्थ हो, उसी को कहेंगे क्या? Murakkab. जैसे कि देख सकते हैं यहाँ पर मिसाल के तौर पर, यानी कि एग्जाम्पल के तौर पर लिख दी हूँ, हमारे चैनल का नाम Gyapan Academy है। इसमें देखिए तो इस पूरे सेंटेंस में कितने लफ्ज़ हैं। हमारे, पहला लफ्ज़, चैनल, दूसरा लफ्ज़, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठा, सात, यानी कि टोटल इसमें सात लफ्ज़ हैं और सात लफ्ज़ का ये एक मजमुआ है, यानी कि ग्रुप है, जिसका कोई ना कोई अर्थ समझ में आ रहा है। क्या अर्थ निकल रहा है, क्या मतलब निकल रहा है कि हमारे चैनल का नाम Gyapan Academy है, इससे पता चल रहा है कि हमारा एक चैनल है जिसका नाम क्या है, Gyapan Academy है। यानी कि इस लफ्ज़ के मजमुआ का को, कोई ना कोई एक मानी निकल रहा है, तो इसीलिए इसको, ये जितने भी लफ्ज़ हैं इन सभी लफ्ज़ के मजमुए को क्या बोलेंगे, murakkab कहेंगे। यानी कि ये जो पूरा सेंटेंस है इसको कहेंगे murakkab. अगर मैं लिख दी वसीम का लड़, वसीम का कलम, ठीक है, वसीम का कलम, तो देखिए तो इसमें तीन लफ्ज़ है, वसीम का और कलम, तीन लफ्ज़ है ना, तो ये तीन लफ्ज़ का मजमुआ है, यानी कि तीन लफ्ज़ का ये एक ग्रुप है जिसका कोई ना कोई अर्थ है। वसीम का कलम, किसका कलम, तो वसीम का कलम। तो इस दो या फिर दो से ज़्यादा लफ्ज़ के मजमुए को जिसका कोई ना कोई अर्थ निकल रहा है इसको क्या कहेंगे, murakkab कहेंगे। उसी तरह अकरम का ग़ुलाम, इसमें भी तीन लफ्ज़ है, यानी कि दो, कम से कम दो या और ज़्यादा की तो कोई तादाद ही नहीं है, मतलब दो या फिर दो से ज़्यादा लफ्ज़ का एक ग्रुप होना चाहिए जिसका कोई ना कोई अर्थ निकले, मतलब निकले, उसको कहेंगे murakkab. तो देखिए यहाँ पर दो से ज़्यादा लफ्ज़ है, ठीक है, तीन है इसमें, दो भी रहेगा तो भी चलेगा। जैसे कि मैं लिख दी नेक आदमी, ठीक है, नेक आदमी लिख दी, तो क्या इसको murakkab कहेंगे? तो बेशक कहेंगे। नेक आदमी, इसमें नेक है और आदमी है, दो लफ्ज़ है, तो ये lafz e murakkab कहलाएगा? तो बेशक कहलाएगा। ये क्या है, murakkab है, ठीक है। लेकिन अकेला लफ्ज़, सिर्फ अकेला, मैं सिर्फ बोल दी नेक, तो नेक अकेला जो लफ्ज़ है इसका कोई ना कोई मानी है, इसको क्या कहेंगे, नेक को कहेंगे mufrad. लेकिन नेक के साथ आदमी जोड़ दी, नेक आदमी, तो दो लफ्ज़ आ जा रहा है, तो दो या फिर दो से ज़्यादा लफ्ज़ के मजमुए को जिसका कोई ना कोई अर्थ, उसको तो कहते हैं murakkab, यानी कि नेक आदमी हो जाएगा murakkab. सिर्फ आदमी कहेंगे तो mufrad, नेक आदमी कहेंगे तो murakkab, ठीक है। I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा। और उसका कोई ना कोई मानी होना चाहिए। अब मैं लिख दी कोई ऐसा सेंटेंस लिख दी जैसे कि घर, ट, ब, पट, च, कल, धड़, ठीक है, यहाँ पर मैं लिख दी। ये देखिए इसमें लफ्ज़ तो हैं, घर है, टब है, पट है, कल है, धड़ है, इसमें दो, दो चार एक पांच लफ्ज़ है, लेकिन इसका कोई मतलब समझ में आ रहा है? घर, टब, पट, कल, धड़, इसका कोई मतलब समझ में नहीं आ रहा है, कोई अर्थ ही नहीं निकल रहा है, तो इसको क्या आप लोग murakkab कहेंगे? नहीं, ये भी दो या फिर दो से अधिक लफ्ज़ का मजमुआ है, लेकिन इसका कोई मतलब नहीं पता चल रहा है, कोई मानी नहीं पता चल रहा है, तो इसको आप लोग murakkab नहीं कहेंगे, बल्कि वैसा लफ्ज़, वैसे दो या फिर दो से ज़्यादा लफ्ज़ जिनका कोई ना कोई मानी निकले। जैसे कि यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं, वसीम का कलम, अकरम का गुलाम, नेक आदमी, हमारा चैनल का नाम Gyapan Academy, ये जितने भी मैं यहाँ पर सेंटेंस लिखी हूँ इसमें दो या फिर दो से ज़्यादा लफ्ज़ हैं, और इनका अर्थ मानी निकल रहा है, तो इस तरह के सेंटेंस को क्या कहेंगे? murakkab कहेंगे। murakkab को कलाम भी कहा जाता है और mufrad को कलमा भी कहा जाता है, ये याद रखना है आप लोगों को। और murakkab को जुमला भी कहते हैं, सेंटेंस, ठीक है, क्योंकि एक तरह से ये सेंटेंस ही है ना, दो से ज़्यादा, दो या फिर दो से ज़्यादा लफ्ज़ आ जाता है तो फिर वो जुमला कहलाने लगता है। तो आप यूँ कह सकते हैं murakkab को कलाम भी कहते हैं और murakkab को जुमला यानी कि सेंटेंस भी कहते हैं। I hope यहाँ तक समझ में आ गया होगा। आगे बढ़ते हैं, murakkab की किस्मों को देख लेते हैं। अब murakkab के दो टाइप होते हैं, लफ्ज़ के दो टाइप, mufrad aur murakkab, दोनों समझ गए। अब बात करते हैं murakkab की, तो murakkab के भी दो टाइप होते हैं, दो किस्में होती हैं। पहला है murakkab mufeed और दूसरा है murakkab gair mufeed। याद रखना है murakkab की दो किस्में। यहाँ से मैं आप लोग को बता देना चाहती हूँ कि क्वेश्चन किस तरह से पूछा जाता है। क्वेश्चन पूछेगा कि दर्ज ज़ैल में से murakkab की पहचान करें, ऑप्शन में दे देगा चार ऑप्शन, देख लीजिएगा कि किस ऑप्शन में दो या फिर दो से ज़्यादा लफ्ज़ का मजमुआ है जिसका कोई ना कोई मतलब निकल रहा हो, उसको धीरे से टिक कर दीजिएगा। या फिर क्वेश्चन इस तरह से भी पूछ सकता है कि दर्ज ज़ैल में से mufrad की पहचान करें, जिस भी ऑप्शन में mufrad दिखाई दे धीरे से टिक कर देना है। मुरक-, mufrad aur murakkab तो आप लोग समझ ही गए हैं, किसी भी तरह से क्वेश्चन पूछे आप लोग सही टिक कीजिएगा। फिलहाल हम लोग समझते हैं murakkab के बारे में। murakkab की दो टाइप, murakkab mufeed और murakkab gair mufeed। याद रखिएगा, murakkab mufeed उस तरह के murakkab को कहते हैं जिससे पूरी बात समझ में आ जाए, यानी कि वैसा सेंटेंस, वैसा जुमला, वैसा murakkab जिससे पूरी बात समझ में आ जाए कि हाँ व्यक्ति क्या कहना चाह रहा है, ठीक है, और उससे खबर भी मिले, कुछ मालूमात हो हमें, उस तरह के सेंटेंस को, murakkab को कहते हैं मुफीद। जैसे कि एग्जाम्पल लेकर हम लोग समझते हैं, लड़की नेक है, ये एक एग्जाम्पल है। इससे क्या पता चल रहा है कि लड़की नेक है, बात समझ में आ जा रही है कि हाँ लड़की नेक है, लड़की कैसी है, नेक है, बात समझ में आ जा रहा है ना, तो इस सेंटेंस को क्या कहेंगे, murakkab mufeed। उसी तरह अल्लाह एक है, इसको भी क्या कहेंगे, murakkab mufeed। तो लड़की नेक है, अल्लाह एक है, हमारे चैनल का नाम Gyapan Academy है, इससे समझ में आ जा रहा है कि बात क्या कहा गया है, ठीक है। तो इस तरह के सेंटेंस या फिर murakkab को कहते हैं murakkab mufeed। और वहीं पर अगर बात करें murakkab gair mufeed की, तो वैसा murakkab जिससे बोलने के बाद, मतलब वैसा सेंटेंस जिसका अर्थ समझ में ना आए, पूरी बात समझ में ना आए। जैसे कि देखिए काली बकरी, काली बकरी सिर्फ बोल दिया जाए काली बकरी, तो कुछ समझ में आ रहा है कि मैं बात क्या कहना चाहती हूँ आप सभी लोगों से। मैं सिर्फ बोल दी काली बकरी, तो आप लोगों को क्या समझ में आया, काली बकरी क्या, मतलब पूरी बात नहीं समझ में आ रही है, तो इसको क्या कहेंगे, murakkab gair mufeed। प्लास्टिक की कुर्सी, तो प्लास्टिक की कुर्सी क्या, लकड़ी की भी कुर्सी होती है, ठीक है, मतलब पूरी बात समझ में नहीं आती है, तो उस तरह के murakkab को कहते हैं murakkab gair mufeed। आई होप आप लोगों को समझ में आ गया होगा। लेकिन murakkab mufeed का कोई ना कोई मतलब murakkab mufeed उस तरह के murakkab को कहते हैं जिससे पूरी बात समझ में आए। देखिए, लड़की नेक है, अल्लाह एक है, हमारे चैनल का नाम Gyapan Academy है, बात समझ में आ जा रहा है कि हाँ बात क्या कहा गया है। लेकिन यहाँ पर अगर इसका एग्जाम्पल देखा जाए तो काली बकरी, प्लास्टिक की कुर्सी, ठीक है, नेक आदमी, कुछ समझ में नहीं आ रहा है कि क्या बात कहा गया है। सिर्फ प्लास्टिक की कुर्सी मतलब क्या, पूरी बात समझ में नहीं आ रही है। तो इसको कहेंगे murakkab gair mufeed और इसको कहेंगे murakkab mufeed, ठीक है, जिससे पूरी बात समझ में आ जाए, जिस सेंटेंस से पूरी बात समझ में आ जाए उसे कहते हैं murakkab mufeed, और जिस सेंटेंस से पूरी बात ना समझ में आए उसे कहते हैं murakkab gair mufeed। आई होप आप लोग को हंड्रेड परसेंट क्रिस्टल क्लियर हो गया होगा, ठीक है। अगर आप लोग समझ चुके हैं तो वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया ना तो फटाफट लाइक कर दें, और यहाँ तक अगर आप लोग स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो कोई दिक्कत ही नहीं है, ले लीजिए फटाफट स्क्रीनशॉट। तो चलिए आज के इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। इसी के साथ मैं आप सभी लोगों से विदा लेती हूँ और आई होप आप लोग शेयर ज़रूर कर दिए होंगे, जितना ज़्यादा हो सके आप लोग शेयर कर दें। इस टॉपिक को लेकर बहुत सारे स्टूडेंट के बीच कंफ्यूजन रहता है, मतलब ये काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड टॉपिक होता है स्टूडेंट के लिए, वो समझ नहीं पाते हैं और यूं ही बिना वजह इस टॉपिक से रिलेटेड क्वेश्चन को छोड़कर चले आते हैं। तो मैं नहीं चाहती कि आप लोग छोड़कर आए, इसीलिए इंपॉर्टेंट समझते हुए मैं आप लोगों को पढ़ा दी। और आप लोग भी क्या करें, अब आप लोगों का फ़र्ज़ बनता है कि आप लोग इस वीडियो को शेयर करें अपने छोटे बड़े भाई बहन रिश्तेदार जितने भी लोग हैं, आप लोग के कॉन्टैक्ट में जितने भी लोग हैं, चारों तरफ शेयर कर दें ताकि वो लोग भी इस वीडियो का लाभ उठा सके और उन लोगों का भी भला हो, ठीक है। अगर आप लोग चैनल पर नए नए आए हुए हैं, मेरे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ज़रूर दबा लीजिएगा ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। देखिए, जब तक मैं हूं आप लोगों को उर्दू का एक परसेंट भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि उर्दू के ज़बरदस्त कंटेंट और ट्रिक मैं लेकर आती ही रहती हूँ। तो वीडियो का नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम आप तक पहुँचे, इसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ज़रूरी होता है। तो अगर आप लोग चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो ज़रूर कर लें, अगर आप लोग पहले से करके रखे हुए हैं तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर दें। चलिए फिर मिलेंगे अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।